हेलो स्टूडेंट्स, अब हम करें worksheet number four, chapter first, number system. देखो क्या गिवन है, find the value of thirty two की पावर टू बाय फाइव। तो देखो अपने को फाइंड करके दिखानी है थर्टी टू की पावर टू बाय फाइव, ठीक है। तो कैसे फाइंड करते हैं, थर्टी टू की पावर टू बाय फाइव है, ठीक है। तो थर्टी टू को अपने क्या लिख सकते हैं, टू की पावर फाइव लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, ठीक है, क्योंकि टू की पावर फाइव क्या होती है, थर्टी टू। अब देखो इसको अपने ए की पावर एम इंटू एन हो जाएगा formula, five into two by five. तो फाइव से फाइव क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो ये आ जाएगा टू की पावर टू, ठीक है। तो ये टू की पावर टू क्या होता है, फोर। तो अपना जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो इसमें क्या आएगा, फोर, ठीक है। ये आएगा स्टूडेंट इसका आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिक्सटीन की पावर है थ्री बाय फोर, तो सिक्सटीन की पावर अपने फाइंड करके देखते हैं, थ्री बाय फोर। देखो सिक्सटीन की पावर अपने थ्री बाय फोर फाइंड करके देखते हैं, तो अब अपने सिक्सटीन को लिख सकते हैं टू की पावर फोर, ठीक है। तो अब ये ए की पावर एम इंटू एन ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो four into three by four, four से फोर कैंसिल, तो ये बचेगा अपने पास टू की पावर थ्री। तो टू की पावर थ्री होता है स्टूडेंट एट, तो इसका जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो अपने पास आएगा एट। क्या आएगा, एट, ठीक है। तो अपना जो आंसर आ जाएगा वो स्टूडेंट क्या आ जाएगा, एट। अब अपने करना है वन ट्वेंटी फाइव की power minus one by three. क्या करना है, वन ट्वेंटी फाइव की power minus one by three. One twenty five की पावर दे रखी है आपको माइनस वन बाय थ्री, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखो इसको, सबसे पहले अगर अंदर वाले को अपने रेसिप्रोकल कर दें तो ये पावर हो जाएगी स्टूडेंट वन बाय थ्री, ठीक है। वन की पावर अब अपने इसको ऐसे लिख सकते हैं, वन की पावर थ्री अपॉन फाइव की पावर थ्री, ठीक है, इसकी पावर है दे रखा है वन बाय थ्री, ठीक है। वन की पावर थ्री वन होती है और फाइव की पावर थ्री, ये दोनों थ्री जो है बाहर वाले से मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये आ जाएगा three into one by three, three से थ्री कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा क्या, वन बाय फाइव, ठीक है। तो इसका जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो क्या आएगा, वन बाय फाइव, यानी ये आएगा इसका आंसर। इलेवन की power one by two divide by, ये तो इजी सा है, इलेवन की power one by two divide by eleven की पावर वन बाय फोर। तो देखो इलेवन की पावर वन बाय टू में से इलेवन की ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन वाला फॉर्मूला लग जाएगा, तो ये पावर ऊपर जाके क्या हो जाएगी, माइनस का, और एलसीएम ले लेंगे इलेवन की पावर फोर, फोर में टू का डिवाइड किया टू, टू वन जा टू माइनस वन, तो ये आ जाएगा इलेवन की पावर वन बाय फोर, यानी अपना जो आंसर आएगा वो स्टूडेंट क्या आएगा, ए। सिक्सटी फोर की power minus three by two है, सिक्सटी फोर की पावर है माइनस का थ्री बाई टू, तो सिक्सटी फोर की power minus three by two है। देखो इसको कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया था ये जो पावर है वो क्या हो जाती है स्टूडेंट, ये जो पावर है वो हो जाती है क्या, पॉजिटिव। कैसे, वन बाय सिक्सटी फोर करके, ठीक है। तो ये हो जाएगी स्टूडेंट थ्री बाय टू। अब अपने इसको लिख सकते हैं वन की पावर टू और नीचे लिख सकते हैं एट की पावर टू और ऊपर दे रखा है थ्री की पावर थ्री बाय टू, ठीक है, क्योंकि वन की टू वन ही होती है और एट की स्क्वायर सिक्सटी फोर होती है। अब अपने वन बाय एट अलग लिख देंगे और ऊपर आ जाएगा two into three by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा वन बाय एट की power three, one by eight की पावर बचेगा थ्री, और वन की क्यूब होती है वन और एट की क्यूब होती है फाइव वन टू। तो अपना जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो क्या आएगा, डी।
क्या आएगा स्टूडेंट? डी। ठीक है, तो ये अपने थे वर्कशीट के फाइव क्वेश्चन। अब अपने करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो हेलो स्टूडेंट्स, अब देखो अपने करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या है, फाइव की वन ट्वेंटी फाइव की पावर टू बाई थ्री, ये अपने को गिवन है। देखो तो अपने इसको लिख सकते हैं फाइव की पावर थ्री, तो फाइव की पावर थ्री की पावर टू बाई थ्री, ये थ्री जो है वो इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो फाइव की पावर आएगा टू, जिसको अपने क्या ले सकते हैं स्टूडेंट, ट्वेंटी फाइव। तो अपना जो ऑप्शन आएगा स्टूडेंट वो क्या आएगा, बी। ठीक है, नेक्स्ट सिमिलरली ऐसे ही है आपके पास, ट्वेंटी फाइव की पावर दे रखा है three by two, twenty five की पावर है थ्री बाई टू, तो इसको अपने लिख देंगे फाइव की पावर टू, और ये मल्टीप्लाई होकर हो जाएगा टू से टू कैंसिल, फाइव की पावर आ गया थ्री, और ये होता है वन ट्वेंटी फाइव, यानी इसका जो आंसर है स्टूडेंट वो क्या आएगा, C. One by eleven, one में इलेवन का डिवाइड करना ये बिल्कुल इजी सा है, अपने को चेक करना है। वन में इलेवन का डिवाइड करने के बाद क्या आएगा, तो ये तो आप करके दिखाइएगा, इसमें क्या आंसर आएगा ये आपको करके दिखाना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगर कोई डेसिमल एक्सपेंशन जो है टर्मिनेटिंग है तो उसके डेनोमिनेटर में क्या क्या होना चाहिए ये आपको बताना है। तो मैंने आपको बताया हुआ है टू और फाइव होगा तभी उसका जो डेनोमिनेटर है वो टर्मिनेटिंग होगा। जैसे thirty five upon thirty five upon hundred है तो ये पॉइंट थर्टी फाइव आता है, तो ये जो वैल्यू है वो टू और फाइव के मल्टीपल हैं। ठीक है, अदरवाइज इसके अलावा कुछ भी आता है डेनोमिनेटर में तो वो टर्मिनेटिंग नहीं होगा। लास्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपको ऐसे दे रखा है सेवन, यहाँ लगा रखा है थ्री। इसका मतलब ये होता है अगर अकेला रूट सेवन आए तो ये चीज़ ध्यान रखना, सेवन की पावर हाफ होती है। क्या होती है, हाफ। और अगर इस रूट के अंदर कोई वैल्यू आती है जैसे थ्री आ गया तो अपने उसको लिखते हैं वन बाय थ्री। ठीक है, सेवन की पावर वन बाय थ्री। अगर रूट के अंदर जैसे फोर आ गया तो अपने उसको लिखते हैं सेवन की पावर वन बाय फोर। ये चीज़ ध्यान रखना। अगर रूट के अंदर जो भी वैल्यू आती है, जैसे मान लो ऐसे आ गया, रूट में सेवन आ गया, यहाँ लिख दिया सिक्स, तो अपने उसको ऐसे लिखते हैं सेवन की पावर वन बाय सिक्स। और अगर अकेला रूट है तो वो होता है सेवन की पावर हाफ। तो ये चीज़ कंसेप्ट है, ध्यान रखना। सेवन की पावर अगर यहाँ पे जैसे कोई वैल्यू है ए और यहाँ लिख दिया एन, तो इसको अपने लिखेंगे ए की पावर वन बाय एन। ये आइडेंटिटी होती है स्टूडेंट, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो अपने पास क्या आएगा बताइए। तो इसका जो आंसर आएगा वो अपने पास आएगा सी, ठीक है। तो ये अपने ten question worksheet number four complete होती है। आज के लिए इतना ही। लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। Thank you, have a nice day all of you.